केक बेक करने के लिए मैंने यहाँ आठ इंच का स्क्वायर टिन लिया है और बेकिंग करने के लिए मैंने यहाँ Oddy Ecobake brown cooking and baking paper लिया है। ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। ये कन्वीनियंट और हैसल फ्री है, जिसका हम आसानी से कुकिंग और बेकिंग दोनों में यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पर भी हमें टिन को ग्रीस करने की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। इसका यूज़ करके हम हमारी कुकिंग को आसान बना सकते हैं। तो ये हमारे किचन में होना ही चाहिए। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। अब हम बैटर बनाने की शुरुआत करेंगे। छलनी में एक कप मैदा लेंगे। अगर आप वज़न से ले रहे हो तो 150 ग्राम मैदा लेना होगा। आधा कप मिल्क पाउडर या फिर dairy whitener, one fourth cup cocoa powder, three fourth cup यानी पौना कप पीसी हुई चीनी, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधी टीस्पून बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और छान लेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानना बहुत ही ज़रूरी है। अब छानी हुई सामग्री को अच्छे से मिला लेंगे। अब उसी में one fourth cup refined oil, एक टीस्पून चॉकलेट एसेंस और एक कप दूध ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, यहाँ हमें रिफाइंड ऑयल ही यूज़ करना होगा। स्मेल आने वाला कोई भी तेल इस्तेमाल नहीं करेंगे, जैसे सिंग तेल, सरसों का तेल या ऑलिव ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे, नहीं तो केक में भी तेल की स्मेल आ सकती है। लेकिन अगर आपको रिफाइंड ऑयल यूज़ नहीं करना हो तो आप रिफाइंड ऑयल की जगह उतना ही मेल्टेड बटर यूज़ कर सकते हो। और मिलाते वक्त एक बात का ध्यान रखना होगा कि बैटर में एक भी लम्स या गुठली नहीं रहनी चाहिए। केक बैटर एकदम स्मूथ होना चाहिए। तो यहाँ हमारा केक बैटर तैयार है, जिसे Oddy Ecobake brown cooking and baking paper लगाए हुए टीन में निकाल लेंगे। चार से पाँच बार टैप करेंगे। अगर लगे कि ऊपर बबल्स दिख रहे हैं तो इस तरह से निकाल देंगे। अब इसे प्रीहीटेड कढ़ाई में पाँच मिनट तेज़ आंच और तीस मिनट धीमी आंच पर बेक करेंगे। तो टोटल हमें पैंतीस मिनट के लिए बेक करना होगा। पैंतीस मिनट के बाद स्टिक डालकर चेक करेंगे। स्टिक साफ निकली है मतलब हमारा केक बेक हो गया है। तो अब ढक्कन लगा देंगे और गैस बंद कर देंगे और केक को पाँच मिनट कढ़ाई में ही रहने देंगे। पाँच मिनट के बाद केक को कढ़ाई से निकाल लेंगे। आप देख सकते हो कि हमारा केक बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है और सच में दोस्तों ये प्रीमिक्स से कहीं ज़्यादा अच्छा बनता है। अब केक को हम दस मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे।
और 10 मिनट के बाद इसे टीन से अलग कर लेंगे। ओडी इकोबेक पेपर की वजह से आप देख सकते हो कि हमने आसानी से डिमोल्ड भी कर लिया है। अब इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे, मतलब रूम टेम्परेचर पर आने तक इसे ठंडा करना होगा और उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। और मैंने यहाँ इस तरह का प्लास्टिक कंटेनर लिया है और ये आधा किलो का है। और इस तरह का कंटेनर आपको बेकिंग मटेरियल मिलता हो ऐसी शॉप में या फिर जहाँ पर डिस्पोजल सब डिश वगैरह सब मिलता है वहाँ पर मिल जाएगा। और ये मैंने टेन रुपीज़ में लिया था। तो बॉक्स की साइज़ में हम केक को कट करेंगे। मैंने यहाँ एक कप का मेज़रमेंट लेकर केक बनाया है, तो इसमें से एक किलो का केक बनेगा, लेकिन मुझे इसमें से दूसरी रेसिपी भी बनानी है, तो मैंने यहाँ पर एक कप का मेज़रमेंट लिया है। आपका बॉक्स जितनी साइज़ का हो उसी के हिसाब से आप बैटर बनाकर केक बेक कर सकते हो। तो कट करने के बाद हम एक बार चेक करेंगे कि हमारा स्पॉन्ज बॉक्स में फिट होता है कि नहीं। तो हमने यहाँ पर स्पॉन्ज को अच्छे से कट कर लिया है। अब स्पॉन्ज को हम दो लेयर में कट करेंगे। और एक लेयर हम बॉक्स में रखेंगे और चॉकलेट सॉस स्प्रेड करेंगे। अब मैंने यहाँ Whip Cream को पाइपिंग बैग में भर लिया था, तो इस तरह से हम Whip Cream का लेयर केक पर करेंगे और बहुत सारी चोको चिप्स भी ऐड करेंगे ताकि केक का टेस्ट अच्छा लगे। अब उसी के ऊपर दूसरा लेयर भी अरेंज करेंगे और आप चाहे तो इसे पानी से भी सोक कर सकते हो। और फिर हम इस पर चॉकलेट सिरप स्प्रेड करेंगे। दोस्तों, मैंने यहाँ दो लेयर के साथ केक बनाया है। तो फाइनल ये cake box बनने के बाद ये 400 ग्राम का हुआ था। अगर मैं तीन लेयर्स यूज़ करती तो ये आधा किलो का बन जाता। मतलब आधा किलो बनाने के लिए हमें हाफ कप का मेज़रमेंट लेना होगा, तो सभी चीज़ें आपको आधा आधा करनी पड़ेगी। अब मैंने यहाँ नूर का सेवन नंबर का नोज़ल लिया है, जिसमें एक साइड मैं पिंक कलर स्प्रेड करूँगी और दूसरी साइड मैंने ब्लू कलर स्प्रेड किया है और उसी में मैंने Whip Cream फिल कर दी है। अब केक के ऊपर हम इस तरह से डिज़ाइन कर देंगे तो दिखने में हमारा केक और भी अच्छा लगेगा। अगर हमें कहीं पर जाना हो, किसी के घर जाना हो और किसी को कुछ गिफ्ट करना हो, तो हम इस तरह से कंटेनर में केक बनाकर गिफ्ट कर सकते हैं। तो हमें ट्रैवलिंग में भी केक लेकर जाना हो तो अच्छा रहेगा। अब मेरे पास सिल्वर स्प्रे है तो उसी से हम स्प्रे करेंगे और एडिबल गोल्डन पेपर से भी गार्निश करेंगे।
और इस तरह के गोल्डन बॉल्स है तो उसी से गार्निश करेंगे। तो केक हमारा बहुत ही सुंदर लगेगा। सच में दोस्तों, ये केक बहुत ही अच्छा बनता है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। इसमें कोई तामझाम की ज़रूरत नहीं है, हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अब इस केक को हम तीन से चार घंटों के लिए फ्रीज़ में रखेंगे और इसके बाद हम इसे कट करके भी देख लेंगे। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा केक बहुत ही अच्छा बना है। सच में दोस्तों, ये बहुत ही सॉफ्ट बना है और खाने में बहुत ही डिलीशियस बना है। तो इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारा हर वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। मैं और मानसी फिर मिलेंगे ऐसी ही नई केक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए केक बनाइए, सबको खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye.